तो दोस्तों अभी iPhone 14 सीरीज सितंबर के मंथ में लॉन्च हुई है कि iPhone 15 सीरीज से रिलेटेड काफी लीक्स रूमर सामने निकल के आने लगे हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे iPhone 15 सीरीज से रिलेटेड कि इसके अंदर हमें क्या कुछ खास देखने को मिल सकता है, कितने मॉडल देखने को मिल सकते हैं और क्या कुछ खास चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि क्या iPhone 15 सीरीज के अंदर हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल सकता है या फिर नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करके प्रेस कर लेना। तो हम बात करते हैं सबसे पहले कि iPhone 15 सीरीज के अंदर में कितने मॉडल देखने को मिल सकते हैं। तो iPhone 15 सीरीज के भी अंदर हमें चार मॉडल देखने को मिलेंगे, जो कि जो पहला होगा वो होगा iPhone 15, iPhone 15 plus, iPhone 15 pro और iPhone 15 Ultra. तो ये फोन हमें देखने को मिल सकते हैं iPhone 15 सीरीज के अंदर। जो प्रो मैक्स है ना वो हटा के हमें अल्ट्रा देखने को मिल जाएगा उसके बदले। आप देखो, मैं सबसे पहले बात कर लेता हूं कि क्या हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल सकता है iPhone 15 सीरीज के अंदर या फिर नहीं। तो देखो अभी यूरोपियन यूनियन जो है उन्होंने बताया कि हाँ भाई आप जितने भी आने वाले आगे टाइम में ना जो चार्जिंग वाले डिवाइसेस होंगे उन सभी के अंदर हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलना चाहिए, ताकि एक ही चार्जर से सारे फोन और डिवाइस जो चार्ज किया जा सके, फिर चाहे वो Laptop हो, कैमरा हो, पीसी हो, मतलब कि Laptop हो, कैमरा हो या iPhone हो या फिर कोई सा भी फोन हो, सभी के अंदर हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलना चाहिए चार्जिंग के लिए। अब देखो इसमें क्या है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है अभी उनकी तरफ से भी कोई फैसला लिया नहीं गया है, बट अगर हम माने एप्पल की तो देखो एप्पल ना अपने अभी तीन चार साल से ही वो अपने फ़ोन के अंदर कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी लेके आ रहा है धीरे धीरे। जैसे कि अगर मैं बात कर लूँ वायरलेस चार्जिंग, उसी के साथ मैक्स ऐप की चार्जिंग और जो कई ऐसी टेक्नोलॉजी लेके आ रहा है जिसकी वजह से ज़्यादातर चांसेस है कि iPhone जो आगे आने वाला है हो सकता है कि वो हमें टोटली पोर्टलेस देखने को मिल सकता है। वैसे ज़्यादातर अगर हम माने तो होप यही लगाई जा रही है कि iPhone 15 सीरीज के अंदर या फिर iPhone 16 सीरीज के अंदर हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो यूरोपियन यूनियन है उन्होंने बोला है कि 2024 से ये सभी डिवाइस के अंदर लागू हो जाना चाहिए कि हमें यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलना चाहिए चार्जिंग के लिए। अब अगर iPhone जो है एप्पल कंपनी जो है उसमें से अपने जो पोर्ट है उसको रिमूव कर देती है तो फिर टोटली ये वायरलेस चार्जिंग पे कर देंगे, तब तो देखो हो सकता है कि जहां हमें अभी 2000 का चार्जर खरीदना पड़ता है तो वहां हमें पाँच छः हज़ार का चार्जर खरीदना पड़ेगा चार्ज करने के लिए, क्योंकि हो भी सकता है ऐसा, क्योंकि पोर्टलेस भी कर सकता है iPhone अपने एप्पल को, एप्पल कंपनी जो है अपने iPhone को पोर्टलेस भी कर सकती है, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है। या हो सकता है कि हमें iPhone 15 या 16 सीरीज के अंदर यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल सकता है। तो अभी तक यही न्यूज़ जो है निकल के आई है यूएसबी टाइप सी पोर्ट के लिए। बाकी अगर इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ निकल के आएगी सामने तो आपको अपडेट मिलता रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं iPhone 15 Ultra के अंदर में क्या कुछ खास चेंजेस देखने को मिल सकते हैं।
तो iPhone 15 Ultra के अंदर बताया जा रहा है क्योंकि ये थोड़ा अलग वेरिएंट बनाया जाएगा, जिसकी वजह से इसके अंदर हमें एट जीबी तक की रैम देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ अगर एट जीबी की रैम देखने को नहीं मिलती तो सिक्स जीबी की रैम देखने को मिले। बस अल्ट्रा का मतलब जो होता है उसके अंदर आपको सारी चीज़ें जो एकदम नेक्स्ट लेवल की देखने को मिलेगी, तो इसलिए हो सकता है उसके अंदर हमें एट जीबी की रैम देखने को मिल सकती है। बात करें अगर इसके अंदर हम नोच वगैरह की, तो नोच वगैरह नहीं रहेगी। जैसे iPhone 14 pro और प्रो मैक्स के अंदर में डायनामिक आइलैंड देखने को मिलती है, वही सेम टू सेम हमें डायनामिक आइलैंड जो है iPhone 15 Ultra के अंदर भी देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी एप्पल जो इतनी जल्दी इसको चेंज नहीं कर सकता। बात करें अगर इसके अंदर हम फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो वो बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ फेस आईडी ही सेंसर जो है देखने को मिलेगा इसके अंदर। अब बात करें अगर इसके अंदर हम चेंजेस की, तो इसके अंदर हमें एप्पल का ए सेवेंटीन बायोनिक चिप देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट होगा, क्योंकि अभी जो है ए सिक्सटीन बायोनिक चिप चल रहा है, वो भी लिटरली काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो ए सेवेंटीन बायोनिक चिप हमें इसके अंदर देखने को मिल सकता है, जो कि लिटरली काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस में आगे होगा। अब उसी के साथ बताया जा रहा है कि जो आने वाला iPhone 15 Ultra होगा उसके कैमरा मॉड्यूल में हमें चेंज देखने को मिल सकता है। डिजाइन वाइज तो आपको सेम टू सेम देखने को मिलेगा, जैसे कि iPhone 14 सीरीज देखने को मिला उसी तरह आपको देखने को मिलेगा iPhone 15 भी, जिसे सीरीज होगी उसकी अल्ट्रा वगैरह जो भी है सारे वैसे देखने को मिले, बट कैमरे में चेंज देखने को मिल सकता है। रहेगा ट्रिपल कैमरा सेटअप ही, बट ऐसा बताया जा रहा है कि उसके अंदर हमें टेलीस्कोप जो जूम लेंस है वो थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से एट के वीडियो जो है हमें iPhone 15 Ultra के अंदर जो है रिकॉर्डिंग देखने को मिल सकती है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाएगी कि iPhone 15 Ultra के अंदर में एट के वीडियो देखने को मिल जाएगी रिकॉर्ड, जो कि अभी काफ़ी होप लगाई गई थी कि iPhone 14 सीरीज़ के अंदर देखने को मिल सकती है प्रो और प्रो मैक्स के अंदर, बट ऐसा नहीं हुआ। तो हो सकता है कि iPhone 15 के अंदर ये चीज़ हमें देखने को मिल जाए। बाकी अगर बात कर ले बैटरी वगैरह की, तो बैटरी आपको थोड़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगी, साथ ही साथ जो और जो छोटे मोटे चेंजेस है वो देखने को मिल जाएंगे। बाकी अभी तक इतनी जितनी भी सारी सारी लीक्स वगैरह है यही सामने निकल के आई है। अब देखते हैं कि iPhone 15 Ultra के अंदर में और क्या कुछ खास चेंजेस देखने को मिल जाएगा। जैसे जैसे iPhone 15 सीरीज से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता रहेगा तो आपको मेरे इस चैनल पे अपडेट जरूर देखने को मिल जाएगा उसका। बात करें इसके नॉन प्रो मॉडल की, जो कि iPhone 15 और 15 प्लस होंगे, तो उसके अंदर आपको वही सेम टू सेम जो है iPhone 14 सीरीज की तरह देखने को मिल जाएगा। ए सिक्सटीन का बायोनिक चिप देखने को मिल जाएगा और सिक्स जी बी की रैम देखने को मिल जाएगी। बाकी जो है ना, जो प्रो और अल्ट्रा होगा ना, उसके अंदर आपको ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमें iPhone 15 Ultra और iPhone 15 सीरीज के अंदर देखने को मिल सकती है। अभी की फिलहाल मैं अगर बात करूं, बाकी जो है ऐसा बताया जा रहा है कि जो iPhone 15 Ultra है और जो प्रो वाला मॉडल होगा उसके जो बटन होते हैं ना, फिजिकली बटन, वो इस बार हमें हैप्टिक टच के साथ देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से इसके अंदर हमें तीन चार जगह जो है हैप्टिक देखने को मिलेगा, यानी कि जो टैप्टिक इंजन होता है वो हमें तीन चार टैप्टिक इंजन देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से उसका हैप्टिक हमें फीडबैक पे देखने को मिलेगा। अब देखो, कुछ लोगों को नहीं पता होगा, तो जैसे कि अगर आपने iPhone 7, 7 plus, 8, 8 plus अगर फ़ोन यूज करोगे तो जो उसका होम बटन होता है, जब आप उसको प्रेस करते हो तो एक्चुअल में वो प्रेस नहीं होता है, बट आपको ऐसा हैप्टिक फील होता है कि हाँ वो प्रेस हो रहा है। तो सेम टू सेम वही चीज़ जो हमें इसके अंदर वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन और जो पावर ऑन ऑफ का बटन है उसके अंदर ऐसा एप्पल जो इंप्लीमेंट कर सकता है, तो ये काफ़ी थोड़ा एक्साइटिंग होने वाला रहेगा। तो अगर ये चीज़ें एप्पल जो है अपने नेक्स्ट iphone के अंदर इंप्लीमेंट कर देता है तो काफ़ी अलग देखने को मिल जाएगा, थोड़ा कुछ अलग चेंज देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी तक तो जो है मॉडल वगैरह और बाकी अगर बात करें डिजाइन वगैरह तो वैसे ही देखने को मिलता रहे, कुछ ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। बट अगर कुछ चेंजेस देखने को मिल जाते हैं अगले iphone में हमें नेक्स्ट वाले, तो ये काफ़ी अच्छा होने वाला रहेगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि iPhone 15 सीरीज़ और iPhone 15 Ultra से रिलेटेड न्यूज़ और लीक सामने निकल के आई है, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट आएगा तो आपको इसी चैनल पे अपडेट मिलता रहेगा। तो बस फिलहाल वीडियो में तो आशा करता हूँ मेरी तरफ से दी जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ऐसी और अमेजिंग टेक वीडियो के लिए। अगर आपका कोई सवाल, आपका कोई सुझाव तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और मुझे Instagram पे फॉलो करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं इस वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and good bye.